C I E T N C E R T की ओर से प्रस्तुत है कक्षा पाँच के लिए गणित की पाठ्यपुस्तक गणित का जादू का पहला अध्याय, मछली उछली, पेज नंबर एक से पंद्रह तक। गहरे समुद्र में देखो प्यारी सी रंगीन मछलियाँ तैरती शांति से। तीन पंक्तियों में कही गई इस कविता को हाइकू कहते हैं। प्रकृति के बारे में इस तरह की कविताएँ जापान में लोगों को बहुत पसंद हैं। एक और हाइकू पढ़ें। तालाब शांत, स्थिर, मछली उछली और लौटी, तालाब लहरों से हिल गया। क्या तुम्हें कोई मछली रानी से संबंधित कविता याद है? यहाँ बच्चों के बनाए गए मछलियों के कुछ चित्र दिए जा रहे हैं। जब तुम मछली के बारे में सोचते हो, तब मछली की कौन सी आकृति तुम्हारे दिमाग में आती है? माया, कक्षा चार। नव्यता, कक्षा एक। मछली का चित्र बनाने के लिए वर्ग और त्रिभुज का उपयोग करो। पेज नंबर दो। अपने आसपास कपड़ों पर, चित्रों में, दरी आदि पर मछली के डिज़ाइन ढूंढो। मीन का अर्थ है मछली और मीनाक्षी का अर्थ हुआ वह लड़की जिसकी आँखें मछली जैसी हैं। क्या तुम ऐसी आँखों वाले किसी व्यक्ति के बारे में सोच सकते हो? एक ऐसा चेहरा बनाओ जिसकी आँखें मछली जैसी हों। मछली अलग-अलग आकार की हो सकती हैं। सबसे छोटी मछली लगभग एक सेंटीमीटर लंबी होती है। तुम अधिक से अधिक कितनी लंबी मछली के बारे में सोच सकते हो? तुम्हारी बड़ी मछली सबसे छोटी मछली से कितने गुना लंबी है? सबसे बड़ी मछली व्हेल शार्क है। वास्तव में ये व्हेल नहीं है, बल्कि एक बहुत बड़ी मछली है। व्हेल मछलियों से अलग होती हैं। व्हेल हमारी ही तरह नाक से सांस लेती है, लेकिन मछलियों की नाक नहीं होती और वे पानी लेती हैं, हवा नहीं। व्हेल बच्चों को जन्म देती है, लेकिन मछली अंडे देती है। व्हेल शार्क बड़ी और खतरनाक दिखाई देती हैं, पर किसी को नुकसान नहीं पहुंचाती। वे मनुष्य पर हमला नहीं करती। एक व्हेल शार्क 18 मीटर लंबी है। जरा सोचो, ये कितनी लंबी होगी? तुम्हारी लंबाई के लगभग 12 बच्चों को एक के ऊपर एक खड़ा करने से मिलने वाली लंबाई। अंदाज लगाओ उसका Wazan कितना होगा। तुम सभी 12 बच्चों के कुल Wazan से बहुत Zyada. उसका Wazan लगभग 16,000 किलोग्राम है। पेज तीन।
तुम्हारा Wazan कितने किलोग्राम है? तुम्हारी ही तरह के बारह बच्चों का कुल Wazan लगभग खाली जगह किलोग्राम होगा। वेल शार्क का Wazan तुम्हारे जैसे बारह बच्चों के कुल Wazan से लगभग कितना Zyada होगा? खाली जगह। मछली की पूंछ। वेल और मछली में अंतर देखने के लिए उनकी पूंछों पर ध्यान दो। मछली की पूंछ उसके शरीर पर सीधी खड़ी होती है, पर वेल की पूंछ दो पैरों के समान दिखाई देती है। क्या तुम तस्वीर में मछली को पहचान सकते हो? मछली का स्कूल। मछली समुद्र में बड़े-बड़े झुंडों में तैरना पसंद करती हैं, जिसे मछलियों का स्कूल कहा जाता है। झुंडों में होने के कारण उन्हें डर नहीं लगता। वे बड़ी मछलियों से सुरक्षित महसूस करती हैं। क्या तुम अपने स्कूल में सुरक्षित महसूस करते हो? यह एक प्रकरण संबंधी अध्याय है जो बच्चों को मछली और मछुआरों के संसार के बारे में समग्र दृष्टि देता है। आकार, अंदाज लगाना, बड़ी संख्याओं की समझ, आसान प्रक्रियाएँ, चाल, कर्ज लेना देना आदि गणितीय अवधारणाओं को वास्तविक जीवन के संदर्भ में लिया गया है, जिससे कि पहले सीखे गए कुछ विचारों को रचनात्मक तरीकों से दोहराया जा सके। पेज चार। बड़ी मछलियों को डराने के लिए कुछ छोटी मछलियाँ बहुत सारा पानी पीकर फूल जाती हैं और बड़ी दिखाई देती हैं। जिंसी ने मछली के चित्र बनाने के लिए नीचे दी गई आकृतियों का उपयोग किया। अब तुम भी इन आकृतियों का उपयोग नीचे दिए गए अलग-अलग समुद्री जानवर बनाने के लिए करो। समुद्री अर्चिन, लॉबस्टर, ईल, लाल स्नैपर। पेज नंबर पाँच। ऑक्टोपस, सीपी, पैरट मछली, झींगा मछली, कतल मछली, जेली मछली, स्क्वीड, सिल्वर पम्फ्रेट, केकड़ा। इनमें से कौन-कौन से समुद्री जानवरों के बारे में तुम पहले से जानते हो? मछुआरे और उनकी नाव। तुम में से कितने बच्चे समुद्र के पास गए हैं? तुम समुद्र के पास कहाँ गए हो? तुम्हारे विचार में समुद्र कितना गहरा होगा, मालूम करो। क्या तुम्हें तैरना आता है? क्या तुम्हें समुद्र की ऊंची-ऊंची लहरों से डर लगता है? पेज छह। अपनी आँखें बंद करके सोचो कि समुद्र में ऊंची-ऊंची लहरें उठ रही हैं। तुम्हारे विचार में लहरें कितनी ऊपर उठ सकती हैं?
कल्पना करो कि मछुआरे अपनी नावों में बैठे हैं और लहरों के साथ उनकी नाव ऊपर नीचे हो रही है। मछुआरे अंधेरे में ही अपनी यात्रा शुरू कर देते हैं। कुछ मछुआरे अपनी लकड़ी के फट्टों से बनी साधारण सी दिखने वाली नाव में जाते हैं। अगर समुद्र उफान पर हो और तेज हवा के साथ साथ ऊँची लहरें भी उठ रही हों, तब इन मछुआरों को बहुत मुश्किल का सामना करना पड़ता है। लॉग बोट। लकड़ी के फट्टों से बनी नाव बहुत दूर तक नहीं जा पाती। यदि हवा साथ दे तो ऐसी नाव लगभग एक घंटे में चार किलोमीटर तक चली जाती है। दस किलोमीटर तक जाने में इन्हें कितना समय लगेगा? अंदाज़ा लगाओ, तुम तेज चलकर एक घंटे में कितनी दूर जा सकते हो। पेज सात। मछुआरे हवा को महसूस कर सकते हैं और सूरज को देखकर अपना रास्ता खोज सकते हैं। हम में से बहुत से तो समुद्र में रास्ता ही भूल जाएँगे। यहाँ पर केवल पानी ही पानी दिखाई देता है और कुछ नहीं। पता करो, सूरज किस दिशा में उगता है। तुम जहाँ कहीं भी हो, देखो कि तुम्हारे पूर्व में कौन-कौन सी मज़ेदार चीज़ें हैं। अपने पश्चिम की ओर दिखने वाली दो चीज़ों के नाम लिखो। वाह, कितनी मछलियाँ! समुद्र के अंदर मछुआरे उस जगह को ढूंढते हैं जहाँ उन्हें Zyada मछलियाँ मिल सकें। वहाँ वे अपना जाल फैलाते हैं। उन्हें मछलियों को जाल में आने के लिए कई घंटों तक इंतज़ार करना पड़ता है। अलग-अलग तरह की नावों को देखो। कितनी लंबी स्वॉर्ड मछली। कुछ नावों में मोटर लगी होती हैं और वे समुद्र में बहुत दूर तक चली जाती हैं। समुद्र में दूर जाकर उन्हें Zyada मछलियाँ मिल जाती हैं। मोटर लगी नावें लगभग 20 किलोमीटर प्रति घंटे तक की चाल से चलती हैं। चप्पू वाली बोट। मोटर बोट साढ़े तीन घंटे में कितनी दूर तक जा पाएगी? पिचासी किलोमीटर जाने में उन्हें कितना समय लगेगा? पेज आठ। Motor boat. Motor boat. लंबी पूंछ की नाव। बड़ी मशीनी नाव। ट्रॉलर। लेकिन अब मछुआरे बहुत चिंतित हैं, क्योंकि इस मछली व्यापार में कुछ बड़ी-बड़ी मशीन लगी हुई नावें आ गई हैं। वे समुद्र में बहुत दूर जाकर गहरे पानी में बड़े-बड़े जाल डालते हैं। इस प्रकार वे बहुत सारी मछलियाँ पकड़ लेते हैं और समुद्र के किनारों पर बहुत कम मछलियाँ रह जाती हैं। ये नावें Zyada दिनों तक समुद्र में रह पाती हैं।
ये बड़ी बड़ी मशीनी नावें उन छोटी छोटी मछलियों को भी पकड़ लेती हैं, जिन्हें अभी बड़ा होना है। मछुआरे तो हमेशा मछलियों के बच्चों को जाल से बाहर निकालकर समुद्र में जाने देते हैं। वे जाल को इस तरह तैयार करते हैं कि केवल बड़ी मछलियाँ ही पकड़ी जाएँ। पेज नौ। सैकड़ों साल से मछुआरे समुद्र और इसमें पलने वाली मछलियों की देखभाल करते आ रहे हैं। वे समुद्र से बहुत थोड़ी मछलियाँ ही खाने और बेचने के लिए निकालते हैं। उनका कहना है कि अगर मशीनी नावों द्वारा रोज हज़ारों किलोग्राम मछलियाँ समुद्र से निकाली जाएँगी तो वह दिन दूर नहीं, जब एक भी मछली समुद्र में नहीं बचेगी। नदियों और समुद्र में मछलियों पर बढ़ते हुए खतरे पर रिपोर्ट लिखो। किस नाव में कितना आता है? लट्ठों की नाव एक चक्कर में लगभग 20 किलोग्राम मछलियाँ लाती है, लेकिन कुछ और तरह की नावें इससे Zyada मछलियाँ ला सकती हैं, जैसा कि तालिका में दिखाया गया है। तालिका में हर नाव की चाल को भी दिखाया गया है, ताकि यह पता चल सके कि हर नाव एक घंटे में कितनी दूर जाती है। तालिका पर ध्यान दो और पता करो क हर तरह की नाव सात चक्करों में कुल कितनी मछलियाँ लाएँगी? ख, मोटर बोट छह घंटे में कितनी दूर तक जा पाएगी? ग, अगर लंबी पूंछ की नाव को साठ किलोमीटर जाना पड़े तो वह कितना समय लेगी? नाव का प्रकार। एक चक्कर में मछली पकड़ी Kilo में। नाव की चाल एक घंटे में कितनी दूर जाती है? लट्ठे की नाव बीस, चार किलोमीटर प्रति घंटा। लंबी पूंछ की नाव छह सौ, बारह किलोमीटर प्रति घंटा। मोटर बोट आठ सौ, बीस किलोमीटर प्रति घंटा। मशीनी नाव छह हज़ार, बाईस किलोमीटर प्रति घंटा। पेज दस। कुछ बड़ी बड़ी संख्याएँ। गणित का जादू पुस्तक चार में तुमने लाख संख्या के बारे में सुना था, जो सौ हज़ार के बराबर होती है। तुमने पढ़ा था कि हमारे देश में लगभग एक लाख ईंट के भट्ठे हैं, जहाँ ईंटें बनाई जाती हैं। तुमने इसके अलावा लाख संख्या के बारे में और क्या सुना है? एक हज़ार की संख्या लिखो, अब एक सौ हज़ार लिखो तो एक लाख की संख्या में कितने शून्य होंगे? आसान है ना? हमारे देश में लगभग दो लाख नावें हैं, उनमें से आधी बिना मोटर की हैं। मोटर बोटों की संख्या कितनी होगी? लिखो।
मोटर बोटों में से लगभग एक चौथाई बड़ी मशीनी नौकाएँ हैं। मशीनी नौकाएँ कितनी हज़ार हैं? कोशिश करो और बिना लिखे पता लगाओ। शायद तुम सोच रहे होगे कि आखिर कितने लोग हैं जिनकी ज़िंदगी मछलियों से जुड़ी हुई है। कुल मिलाकर लगभग एक सौ लाख मछुआरे हैं जो मछली पकड़ते हैं, उन्हें साफ़ करके बेचते हैं, जालों और नावों को बनाते और ठीक करते हैं आदि। इस बड़ी Sankhya एक सौ लाख के लिए हमारे पास एक नाम है, एक करोड़। तुमने करोड़ के बारे में कहाँ सुना? यह किसके लिए उपयोग में आता है? एक करोड़ लिखने की कोशिश करो। बहुत सारे शून्यों में उलझ मत जाना। पेज ग्यारह। मछली बाज़ार। क्या तुम कभी मछली बाज़ार गए हो? अगर हाँ तो तुम्हें पता होगा कि भीड़ और शोर से भरी जगह को मछली बाज़ार क्यों कहते हैं। आज मछली बाज़ार में बहुत चहल पहल है। कुछ मछुआरों की नावें बहुत सारी मछलियाँ लाई हैं। मछुआरे ने चिल्ला चिल्ला कर Keemat बताकर खरीदारों को अपनी ओर बुला रही हैं। मिनी, यहाँ आओ यहाँ आओ, ये लो छोटी छोटी मछलियाँ, सार्डिन, चालीस रुपए Kilo. ग्रेसी, कभी इतना सस्ता नहीं मिलेगा, खरीदो स्वाड मछली, साठ रुपए Kilo. फिलोरम्मा छोटी झींगा मछली 150 रुपए Kilo बेचती है। कारुथम्मा स्क्वीड 50 रुपए Kilo बेचती है। देखो, फाजिला कठिनाई से ही इस बड़ी मछली किंगफिश को उठा पा रही है। वह कहती है, यह मछली आठ किलोग्राम की होगी, मैं इसे पूरे बारह सौ रुपए में बेचूँगी। अभ्यास का समय। एक, फाजिला ने बड़ी मछली किंगफिश को कितने रुपए प्रति किलोग्राम में बेचा? दो, आज फिलोरम्मा दस किलोग्राम झींगा मछली बेच चुकी है, उसे उसके लिए कितने पैसे मिले होंगे? तीन, ग्रेसी ने छह किलोग्राम स्वॉर्ड फ़िश बेची। मिनी ने ग्रेसी जितने ही पैसे कमाए हैं। मिनी ने कितने किलोग्राम सार्डिन बेची है? पेज बारह। चार, बशीर के पास सौ रुपए हैं। उसने एक चौथाई पैसे स्क्वीड पर खर्च किए और तीन चौथाई पैसे झींगा मछली पर खर्च किए। क, उसने कितने किलोग्राम स्क्वीड खरीदी? ख, उसने कितने किलोग्राम झींगा मछली खरीदी? तेज़ी से बोलने की कोशिश करो। जरा ध्यान दो, नीचे लिखी पंक्तियों को कितनी जल्दी बोल पाते हो। वह समुद्री किनारों पर समुद्री सिप्पियाँ बेचती है।
उसे पता है कि जो सिप्पियाँ वह बेच रही है, वे आगे नहीं होंगी। महिलाओं का मछली बैंक। मछली बैंक की बैठक अभी शुरू ही हुई है। फाजिला इसकी अध्यक्ष है। बीस मछुआरिनों ने मिलकर अपना बैंक बनाया है। हर एक पच्चीस रुपए हर महीने बचाती हैं और बैंक में जमा कर देती हैं। यह समूह प्रतिमाह कितना पैसा इकट्ठा करता है? दस साल में कितना पैसा इकट्ठा होगा? अभ्यास का समय। ग्रेसी को जाल खरीदने के लिए पैसे चाहिए। झांसी और उसकी बहन लट्ठे की नाव खरीदना चाहती हैं, इसलिए वे अपने बैंक से कर्ज ले रही हैं। वे ब्याज के साथ पैसा वापस करेंगी। क। ग्रेसी ने जाल खरीदने के लिए चार हज़ार रुपये का कर्ज लिया। उसने तीन सौ पैंतालीस रुपये हर महीने एक साल तक वापस दिए। वह कितने पैसे बैंक को वापस करेगी? पेज तेरह। ख। झांसी और उसकी बहन ने इक्कीस हज़ार रुपए का कर्ज लट्ठे की नाव को खरीदने के लिए लिया। उन्होंने एक साल में कुल मिलाकर तेईस हज़ार पाँच सौ बीस रुपए वापस किए। उन्होंने हर महीने कितना पैसा वापस किया? पहले महिलाएँ मछलियाँ पकड़ने नहीं जाती थीं, लेकिन अब झांसी और अन्य महिलाएँ दिन में नाव पर जाती हैं। चीज़ें बदल रही हैं और उनका बैंक उनकी मदद कर रहा है। उन्हें मछलियों की भरी टोकरी साथ ले जाने के लिए एक खास बस भी मिल गई है। क्यों ना हम मछलियाँ सुखाने का नया कारखाना लगाएँ? मछली बैंक की मछुआरिनें मछली सुखाने का नया कारखाना शुरू करना चाहती हैं। पंचायत ने कारखाना लगाने के लिए उन्हें कुछ ज़मीन दे दी है। पिछले कुछ सालों में उन्होंने चौहत्तर हज़ार रुपए बचाए हैं। उन्होंने पता लगाया कि कारखाना लगाने के लिए कितने पैसे की ज़रूरत है। फाजिला ने उन चीज़ों की सूची बनाई है जिनको खरीदना होगा। तालिका में हर चीज़ की कीमत और Sankhya लिखी गई है। कुल खर्चा पता करो। पेज चौदह। चीज़, हरेक की कीमत, चीज़ों की Sankhya, कुल कीमत। ताज़े पानी के लिए खुदाई, तीन हज़ार रुपए। एक, खाली जगह। मछली सुखाने के लिए बाँस की अलमारियाँ, दो हज़ार रुपए।
बीस। खाली जगह। सीमेंट की टंकी, एक हज़ार रुपये। चार। खाली जगह। ट्रे और चाकू, तीन सौ रुपये। बीस। खाली जगह। बाल्टी, पिछहत्तर रुपये। बीस। खाली जगह। कारखाना लगाने की कुल Keemat बराबर रुपए खाली जगह। जब मछली सूख जाती है तो उसका Wazan एक बटा तीन रह जाता है। उन्होंने एक महीने में छह हज़ार Kilo ताज़ा मछली सुखाने का विचार किया। उन्हें एक महीने में कितनी सूखी मछलियाँ मिलेंगी? खाली जगह। फिलोरम्मा, सबसे पहले छह किलोग्राम ताज़ा मछली के लिए गणना करें। हमने ताज़ी मछली खरीदी पंद्रह रुपए प्रति किलोग्राम। हमने सूखी मछली बेची सत्तर रुपए प्रति किलोग्राम। छह किलोग्राम ताज़ा मछली सुखाकर हमें मिलती है खाली जगह किलोग्राम सूखी मछली। हम छह किलोग्राम ताज़ा मछली के लिए देते हैं छह गुणा खाली जगह बराबर नब्बे रुपए। हम दो किलोग्राम सूखी मछली बेचेंगे और पाएँगे दो गुणा खाली जगह बराबर खाली जगह रुपए। अतः अगर हम छह Kilo ताज़ा मछली सुखाएँगे तो हम कमाएँगे खाली जगह घटा नब्बे बराबर रुपए खाली जगह। लेकिन अगर हम छह हज़ार किलोग्राम सुखाएँगे तो हमें मिलेंगे एक महीने में खाली जगह गुणा एक हज़ार रुपए। पेज पंद्रह। वे सभी इस योजना से बहुत खुश हैं। सब के सब अच्छी कमाई कर सकेंगे और हर एक महिला को अपने किए गए काम के बदले में तनख्वाह मिलेगी। झांसी, मैंने पता लगाया है कि हमें हर महीने 6000 किलोग्राम मछली के लिए 1500 किलोग्राम नमक की ज़रूरत पड़ेगी। नमक की Keemat दो रुपये प्रति किलोग्राम है। Keemat प्रतिमाह क नमक पंद्रह सौ गुणा दो रुपये बराबर रुपये खाली जगह। ख पैकिंग और बस का किराया बराबर तीन हज़ार रुपये। इस तरह मछलियों को सुखाने, पैकिंग और बस का मासिक खर्चा बराबर रुपए खाली जगह।
फाजिला, कितना अच्छा लग रहा है। हमारी गणना से पता चलता है कि हर महीने हमारा बैंक चवालीस हज़ार रुपए कमाएगा। ध्यान दो, क्या तुम्हारा उत्तर भी यही आता है? पता करो, मछुआरों के गीत बहुत सुंदर होते हैं। इन गानों के बोल और धुन के बारे में पता करो। इसी के साथ चौदह अध्यायों की इस पुस्तक का पहला अध्याय पूरा हुआ। स्वर मोइनुल हसन नियाजी। तकनीकी नियंत्रण बैटलंग लिंगदोह। तकनीकी सहायक विकास संघवान। निर्माण सहयोग रुचि शर्मा। निर्माण एवं निर्देशन विमलेश चौधरी। प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.